आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि Astragalus और calcaneum, ये दोनों स्ट्रक्चर्स गिवन ऑप्शंस में से किसमें हमें मिलेंगे? तो ये फ्रॉग के स्केलेटल सिस्टम के कंपोनेंट हैं। हम जानते हैं कि फ्रॉग के पास टू पेयर्स ऑफ लिम्स होती हैं, एक इसकी फोर लिम्स और दूसरी उसकी हाइंड लिम्स, ताकि ये दो अलग-अलग तरह के हैबिटेट्स में नेविगेट कर सके, यानी टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक, क्योंकि दोनों तरह के हैबिटेट्स में ये रहता है। इसीलिए स्विमिंग करने के लिए, फिर जब टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में है तो उस समय बरोइंग करने के लिए या लीपिंग करने के लिए इसको इस तरह की लिम्स चाहिए होती हैं, जिसमें से हम देखते हैं इसकी जो हाइंड लिम्स होती हैं वो साइज़ में थोड़ी ज़्यादा बड़ी होती हैं और मस्कुलर होती हैं फोर लिम्स के कंपैरिजन में, जिनकी हेल्प से ये लीपिंग एक्टिविटी ईजीली कर सकता है। अब अगर ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम के साथ इसकी सिमिलैरिटी देखें तो हमें इसकी लिम्स में सिमिलर बोन्स देखने को मिलती हैं। तो अगर इसकी हाइंड लिम्ब ऑब्जर्व करते हैं तो यहाँ पर फीमर बोन हमें मिलती है, जो ह्यूमन बींग्स के केस में हम इसको थाई बोन का नाम देते हैं। लेकिन नीचे की तरफ यानी हमारे शैंक वाले पार्ट में हमारे पास टिबिया और फिबुला दो बोन्स होती हैं, जबकि फ्रॉग के केस में देखा जाता है कि एक सिंगल बोन में ये यूनाइटेड होती हैं, जिसको हम टिबियो फिबुला का नाम देते हैं। तो यानी ये मेन कैरेक्टरिस्टिक फ़र्क हो गया ह्यूमन की हाइंड लिम्ब में और फ्रॉग की हाइंड लिम्ब में। लेकिन Astragalus और calcaneum, इसको कॉम्पनसेट करने के लिए दो कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो टिबिया और फिबुला को रिस्पेक्टिवली रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर बाहर की तरफ जो बोन हो जाएगी उसको हम calcaneum का नाम देंगे और अंदर की तरफ एक बोन है इसको हम Astragalus कहते हैं। और क्योंकि फ्रॉग की जो टिबिया एंड फिबुला है वो आपस में जुड़ी हुई हैं, यूनाइटेड हैं, इसीलिए ये दो बोन्स इसके जो हाइंड लिम्स हैं उसको एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ देती हैं और टिबिया और फिबुला को यहाँ पर रिप्रेजेंट करती हैं। फिर बाकी जो है इसकी फिलैंजेस हमसे सिमिलर ही हो जाएंगे। इसके पास फाइव लॉन्ग फ्लेक्सिबल टोज होती हैं इसके हाइंड लिम्स में, जिसकी हेल्प से इजीली ग्रास्प कर सकता है मूव करते टाइम ऑब्जेक्ट्स को या ब्रांचेस को। तो यहाँ पर ये जो दोनों स्ट्रक्चर्स हैं ये टिबिया और फिबुला बोन्स को रिप्रेजेंट करने वाले फ्रॉग की हाइंड लिम्ब में मिलने वाले इसके स्केलेटल सिस्टम के कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं। तो यहाँ पर सही आंसर हम ऑप्शन बी मार्क कर देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।